चुनावों की नजदीकी में मुद्दों के पतीनों को कुछ अलग अंदाज में घर्म किया जा रहा है उसमें जीत का सियासी फॉर्मूला पकाने के लिए अलग-अलग वर्गों और जातियों के हितों से तड़का भी लगाया जा रहा है मौके की नजाकत भी इसी बात पर जोर दे रही है कि अब उन वर्गों को रिज़ाया जाए जो किसी और का वोट बैंक साबित हो सकते हैं लहाजा सत्ता रूर दल पीजेपी का मिजास इन दिनों पिछडों और दलितों के लिए पिघला सा लगता है मोधी सरकार OBC कमिशन को समवैधानिक दर्जा देने और हमी सूचित जनजाते उत्मीडन निरोधक कानून संशोधन बिल लोग सभा में पेश करने वाली है ये दोनों बिल पिछडे और दलित समाज को अधिकार संपन्न करने के लिए है सवाल ये उठता है कि आखिर सरकार OBC और दलितों को लेकर अचानक इतनी संसूधा कैसे हो गई क्या सरकार पिछडों दलितों के ही सहारे 2019 में महागटवंदन को मात देगी दरसल राजनीती में संख्याबल सबसे एहम है और चुनाव सिर पर हैं सरकारी आकड़े बताते हैं कि OBC और दलित समाज कुल जनसंख्या का लगभग 70-20 है इस लिहाज से किसी भी राश्टिय या क्षेत्रिय दल के लिए इनकी अंदेखी चुनाव में फारी पड़ सकती है SCST एक्ट में 20 मार्च को आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाल दलित राजनीती में उबाल है इस एक्ट को उसके पुराने स्वरूब में लाने की मांग को लेकर 9 अगस्ट को दूसरी बार देश ब्यापी दलित आंदोलन होने जा रहा है इससे पहले 2 अप्रेल को हुआ था उधर नौकरियों में आरक्षन को लेकर OBC समाज में भी नाराज़गी है ऐसे में माना जा रहा है कि सरकार इनकी नाराज़गी मोल लेकर 2019 में कोई रिस्क नहीं लेना चाहती संसद में जो OBC बिल और सम्विधान संशोधन बिल पेश किये जाने वाले हैं उससे BJP चुनावों में बिछले वर्ग को लुभाने के लिए एक बड़ी उपलब्धी के तौर पर पेश कर सकती है अगर वो अपनी मंच्शा में काम्याब हुई तो OBC की 5000 से जादा जातियों का लाव उसे मिल सकता है OBC में शामिल जातियों को लुभाने के लिए मोधी सरकार दो दाओं खिलती तिक रही है उसमें पहला है OBC कमिशन को समवेधानिक दरजा देना और दूसरा 27 फीस्दी OBC रिजर्वेशन के अंदर कोटा देना की काफी समवेधन शील माना जा रहा है आला कि ये बात आयोग तै करेगा कि OBC में शामिल ऐसी कौन सी जातियां हैं तिन्हें आरक्षण का पूरा लाव नहीं मिला और ऐसी कौन सी जातियां हैं जो आरक्षण की मलाई खा रही है यहां गौर करने लायक बात ये है कि चुनावों से एन पहले आजमाई जा रहे SC, ST और OBC कार्ड के पीछे BJP की मंशा कुछ हट कर है इससे लेकर सियासी पंडित बताते हैं कि BJP का टारगेट OBC के अपर सेक्शन से हट कर OBC की उन जातियों पर है जिनने सब केटेगराईजेशन के जरिये लोभा कर उन्हें तोड़ा और BJP के फेवर में किया जा सके आला कि BJP इस एक्सपेरिमेंट या इस मंशा में कितनी सफल रह पाती है इसकी सठीक रूप से तस्दीक आने वाले चुनावी नतीजे करेंगे उससे पहले सारी बाते अनुमान और संभावनाओं के दाइरे तक ही सीमित हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफडेट आने सब्स्राइब कीजिए